हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद Qaiser और आप देख रहे हैं Study Channel. बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में हम लोग NVS नवोदय विद्यालय समिति की तरफ से जारी TGT PGT विज्ञापन के बारे में। यहाँ पर सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन क्या है, TGT का भी बात करेंगे और PGT का भी बात करेंगे और हम लोग देखेंगे एग्ज़ाम का पैटर्न। तो सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन और एलिजिबिलिटी, साथ ही साथ देखेंगे एग्ज़ाम का पैटर्न। आवेदन शुरू हो चुके हैं, आप लोग फॉर्म भर लीजिए। इस समय नवोदय विद्यालय की तरफ से दो भर्तियां निकली हुई हैं। एक नॉर्मल वैकेंसी है जिसमें आपकी ज्वाइनिंग पूरे देश में कहीं भी हो सकती है, इसके लिए आवेदन 2 जुलाई से लेकर 22 जुलाई के बीच में लिए जाएंगे। और एक स्पेशल भर्ती है जिसमें कि आपकी ज्वाइनिंग सिर्फ नॉर्थ ईस्टर्न रीजन में होंगी, इसके लिए फॉर्म 9 जुलाई से लेकर 29 जुलाई के बीच में भरे जाएंगे। यदि आप एलिजिबल हैं और चाहते हैं दोनों जगह फॉर्म भरना तो भर सकते हैं, लेकिन उससे पहले आपको जानना होगा योग्यता कि इसकी योग्यता क्या है। तो समझते हैं, देखते हैं नोटिफिकेशन को। तो ये है दोस्तों NVS का नोटिफिकेशन। नॉर्मल जो रिक्रूटमेंट है, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट ड्राइव 2022-23 के लिए, इसमें प्रिंसिपल पद के लिए 12 पोस्ट आई हुई है, जबकि स्पेशल वाले में प्रिंसिपल पद के लिए छाछठ पोस्ट है। वहीं पर बात करें PGT का तो टोटल यहाँ पर तीन सौ संतानवे पद हैं और ये जो सभी नोटिफिकेशन है हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा, जाइए ज़रूर ज्वाइन करिए। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में दिया गया है, एक बार खुद देखिए कि क्या चीज़ें इसमें दी गई हैं। PGT के जो सभी सब्जेक्ट हैं वो आपके स्क्रीन पर हैं। साथ ही साथ TGT के पांच विषयों की भर्ती है, जो मेन पांच सब्जेक्ट हैं। TGT के टोटल 683 यहाँ पर पोस्ट हैं। और यहाँ पर दोस्तों TGT के तहत लैंग्वेज टीचर्स की भी वैकेंसी है, 15 अलग अलग लैंग्वेज की भर्ती है, 343 टोटल इसके पोस्ट हैं और कुछ मिसलिनियस कैटेगरी की भी भर्ती आई हुई है। तो ये है टोटल जो वैकेंसीज आई हुई हैं। बात करते हैं हम लोग एलिजिबिलिटी की और TGT PGT की ही हम लोग एलिजिबिलिटी देखेंगे। सबसे पहले देखेंगे हम लोग PGT यानी पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की एलिजिबिलिटी। यहाँ पर सबसे पहली एलिजिबिलिटी ये है कि अपर एज लिमिट 40 साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए सामान्य वर्ग के छात्रों के लिए। हालांकि एज पर कैटेगरी एज में रिलैक्सेशन है, तो सामान्य जो छात्र हैं अनरिजर्व, उनकी अपर एज लिमिट 40 साल से ऊपर नहीं होनी चाहिए PGT के लिए। इसेंशियल क्वालिफिकेशन इसमें ये है कि आपका पोस्ट ग्रेजुएशन होना चाहिए 50% नंबरों के साथ, और यहाँ पर बीएड भी मांगा जाता है। तो ये आपको समझना होगा।
पीजी प्लस बीएड, ये दो Eligibility होती है पीजीटी के लिए। सब्जेक्ट आप देख पाएंगे जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन वगैरह है, तो यहाँ पर पीजीटी इंग्लिश के लिए आपका मास्टर्स इंग्लिश में होना चाहिए, हिंदी के लिए हिंदी में होना चाहिए, फिर फिजिक्स के लिए फिजिक्स या अप्लाइड फिजिक्स या इलेक्ट्रॉनिक फिजिक्स या फिर न्यूक्लियर फिजिक्स। तो इसमें यदि आपका मास्टर्स है तो आप पीजीटी फिजिक्स से आवेदन कर सकते हैं। पीजीटी केमिस्ट्री के लिए आपका मास्टर्स केमिस्ट्री से हो या बायो केमिस्ट्री से हो, तो यहाँ पर सारी चीज़ें बिल्कुल डिटेल में दी गई हैं, आप अपने विषय का Eligibility एक बार चेक कर लीजिएगा। कुछ यहाँ पर डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन भी हैं, ये आपके पास यदि नहीं है तो भी आप आवेदन कर सकती हैं। ये सिर्फ प्रेफरेंस के लिए होता है। यदि दो स्टूडेंट का नंबर बिल्कुल सेम हो जाए तो जिनके पास ये डिज़ायरेबल वाली क्वालिफिकेशन होंगी उनको पहले वरीयता दिया जाएगा। इसमें यह है कि आप टीजीटी के रूप में अपने सब्जेक्ट से पढ़ाए हों, उसका एक्सपीरियंस हो, फिर experience of working in residential school, computer का नॉलेज यदि आपके पास है, तो ये चीज़ें आपकी डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन है। बात करें दोस्तों पीजीटी कंप्यूटर साइंस की, यहाँ पर पीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए अलग से योग्यता दी गई है क्योंकि इसमें कुछ चीज़ें अलग हैं। अलग ये है कि पीजीटी कंप्यूटर के लिए आपको ना मास्टर्स की ज़रूरत है और ना ही बीएड की ज़रूरत है। यदि आपने सिंपली बीटेक किया है 50% नंबर के साथ कंप्यूटर साइंस या आईटी से, तो भी आप आवेदन कर सकते हैं पीजीटी कंप्यूटर के लिए। यहाँ पर बीएड डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन है, इसेंशियल क्वालिफिकेशन नहीं है। हालांकि यहाँ पर नोट में ये भी लिखा गया है कि प्रमोशन के लिए बीएड डिग्री की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन आपकी ज्वाइनिंग हो सकती है सिर्फ और सिर्फ कंप्यूटर साइंस के ही आधार पर यदि आपने बीटेक किया हुआ है। और भी यहाँ पर कंप्यूटर साइंस की Eligibility दी गई है, आप इसे एक बार ज़रूर देख लीजिएगा। एमएससी कंप्यूटर साइंस है तो भी चल जाएगा, बीएससी कंप्यूटर साइंस, बीसीए और पोस्ट ग्रेजुएशन आपका किसी भी स्ट्रीम में तो भी चल जाएगा। चलिए आते हैं हम लोग टीजीटी के लिए, ट्रेनिंग ग्रेजुएट टीचर के लिए। तो यहाँ पर दोस्तों जो एज की लिमिट है वो है 35 साल, अपर एज लिमिट 35 साल है टीजीटी के लिए। और एसेंशियल क्वालिफिकेशन इसमें ये है कि आपका ग्रेजुएशन में 50% नंबर होना चाहिए और उसी के साथ साथ दोस्तों आपके पास होना चाहिए बीएड की डिग्री और होना चाहिए सीटेट का पेपर टू पास। हिंदी इंग्लिश में आप पढ़ाने में सक्षम हो, ये टीजीटी पीजीटी हर जगह लागू होता है। तो मेनली यहाँ पर यह है कि संबंधित विषय में आपका स्नातक 50% नंबर के साथ, फिर बीएड और फिर सीटेट का पेपर टू पास। यहाँ पर भी कुछ डिज़ायरेबल क्वालिफिकेशन है, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है। बात करते हैं हम लोग सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन की, क्योंकि जो उत्तर प्रदेश में TGT PGT की भर्ती होती है वहाँ से और यहाँ पर सब्जेक्ट के कॉम्बिनेशन में अंतर है। जैसे कि टीजीटी हिंदी के लिए आपके बीए में तीनों साल हिंदी होना चाहिए, इंग्लिश के लिए आपके ग्रेजुएशन के तीनों साल में इंग्लिश होना चाहिए। टीजीटी मैथ्स की Eligibility भी आपको समझनी पड़ेगी, इसका भी सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन कुछ अलग ही है। यहाँ पर यह है कि आपका बैचलर्स मैथ में हो, उसी के साथ साथ आपने फिजिक्स पढ़ा हो अपने ग्रेजुएशन में, और दोस्तों केमिस्ट्री, इलेक्ट्रॉनिक्स, कंप्यूटर साइंस और स्टैटिक्स, इन चारों में से भी एक सब्जेक्ट आपका ग्रेजुएशन में होना चाहिए। तो यहाँ पर सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन काफ़ी तगड़ा है टीजीटी मैथ्स के लिए। और भी यहाँ पर कुछ कंडीशन है, आप देख सकते हैं। बात करते हैं टीजीटी साइंस के लिए, बॉटनी, जूलॉजी और केमिस्ट्री आपका चाहिए होगा ग्रेजुएशन में। The candidate should have studied botany, zoology and chemistry during all the three years in graduation. तीनों साल में आप ये पढ़े होने चाहिए। फिर यहाँ पर है टीजीटी सोशल साइंस, यहाँ पर आप देखेंगे the candidate should have studied any two of the following subject combination at graduation level. तो यहाँ पर दो कंडीशन है, ये है कि हिस्ट्री और हिस्ट्री के साथ ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स या पॉलिटिकल साइंस, और इसमें दूसरी कंडीशन है ज्योग्राफी विथ ज्योग्राफी के साथ हिस्ट्री, इकोनॉमिक्स या पॉलिटिकल साइंस। कहने का मतलब ये है कि हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स और पॉलिटिकल साइंस, इन चारों में से कोई भी दो सब्जेक्ट आपके ग्रेजुएशन में होना चाहिए, जिसमें से हिस्ट्री या ज्योग्राफी आपका एक सब्जेक्ट के रूप में ज़रूरी है। यहाँ पर बताया गया है कि हिस्ट्री ऑब्लिक ज्योग्राफी आप ग्रेजुएशन के तीनों साल में पढ़े होने ही चाहिए। तो ये दोस्तों कुछ है टीजीटी एसएसटी के लिए Eligibility. बात करें दोस्तों जो लैंग्वेज की भर्ती है, तीसरा लैंग्वेज जो पढ़ाया जाता है, तो यहाँ पर टोटल पंद्रह लैंग्वेज थे, मैंने आपको दिखाया ही था। टोटल पंद्रह लैंग्वेज हैं टीजीटी के अंतर्गत, इनकी भी भर्ती है। किस लैंग्वेज के कितने पोस्ट हैं यहाँ पर बताया गया है। तो इसकी Eligibility क्या है वो भी आप यहाँ से समझ लीजिए ताकि आगे आपको कोई कन्फ्यूज़न ना हो। तो टीजीटी लैंग्वेज टीचर्स के लिए ये है कि आपका जो रीजनल लैंग्वेज है, यानी जिस सब्जेक्ट से आप आवेदन करना चाह रहे हैं वो आपके ग्रेजुएशन के तीनों साल में होना चाहिए। पचास परसेंट नंबर आपका एग्रीगेट बनना चाहिए ग्रेजुएशन में। और यहाँ पर बताया गया है कि टीजीटी का कोई भी सब्जेक्ट हो, ग्रेजुएशन, बीएड और सीटेट ये लगेगा ही लगेगा। हिंदी इंग्लिश आपको आना चाहिए, डिज़ायरेबल मैंने आपको बताया ही। नोट में एक चीज़ दिखा गया है कि BEd degree is not applicable. BEd का डिग्री उन छात्रों को नहीं लगाना है जिन्होंने चार ईयर का इंटीग्रेटेड डिग्री कोर्स किया है, तो इनके लिए बीएड से छूट है। बाकी मिसलिनियस जो पोस्ट हैं उसकी भी Eligibility दी गई है, तो आप इसको भी चाहें तो देख सकते हैं।
बात करते हैं हम लोग दोस्तों एग्ज़ाम के पैटर्न की, क्योंकि इसको लेकर भी काफ़ी छात्र सवाल पूछ रहे हैं। तो हम लोग TGT और PGT के Exam Pattern को भी देखते हैं। यहाँ पर दोस्तों तीन घंटे का एक पेपर होगा, चाहे वो PGT हो या हो आपका TGT, दोनों में तीन घंटे का पेपर है। पेपर में छः पार्ट होंगे। PGT का मैं पहले डिस्कस कर रहा हूँ। आपके पेपर में टोटल छः पार्ट होंगे, जिसमें कि चार पार्ट जो है आपके PGT का कोई भी सब्जेक्ट हो, ये वन टू थ्री और फोर सबके लिए कॉमन रहेंगे। पांचवा पार्ट आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड होगा और छठा जो पार्ट है ये आपका क्वालिफाइंग नेचर का है, ये मेरिट में नहीं जुड़ेगा, लेकिन छठे पार्ट को क्वालिफाई करना ज़रूरी होगा। यदि आपने इस पार्ट को क्वालिफाई नहीं किया तो आपके वन टू फाइव चेक नहीं होंगे। तो छठा पार्ट में है क्या, तो आप यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दस क्वेश्चन हिंदी और दस क्वेश्चन इंग्लिश के पूछे जाएंगे। टोटल बीस क्वेश्चन आएगा बीस नंबरों का। और ईच पार्ट में यानी हिंदी में भी और इंग्लिश में भी आपको चालीस परसेंट नंबर लाना होगा, यानी दस में से चार नंबर हिंदी में, दस में से चार नंबर अंग्रेजी में आपको लाना होगा, तभी आप पार्ट सिक्स क्वालिफाई होंगे। और जब आप पार्ट सिक्स क्वालिफाई होंगे तभी आपके वन टू फाइव वाले पार्ट चेक होंगे। तो जो मेरिट बननी है वो वन टू फाइव के ही आधार पर बननी है। टोटल एक सौ तीस नंबरों का मेरिट बनेगा, एक सौ तीस क्वेश्चन आएंगे एक सौ तीस नंबरों का, यानी ये क्वेश्चन एक नंबर का है। नेगेटिव मार्किंग भी इसमें वन बाई फोर्थ रखी गई है। अब ये पांच पार्ट हैं क्या? पहला पार्ट है जनरल अवेयरनेस, दस क्वेश्चन दस नंबर। फिर है रीजनिंग एबिलिटी, बीस क्वेश्चन बीस नंबर। फिर है नॉलेज ऑफ आईसीटी, दस क्वेश्चन दस नंबर। फिर है टीचिंग एप्टीट्यूड, दस क्वेश्चन दस नंबर। और जो सब्जेक्ट वाली चीज़ है अस्सी क्वेश्चन अस्सी नंबर। सब्जेक्ट में आपके इस वैसे सब्जेक्ट से सवाल पूछे जाएंगे। फिर यहाँ पर आपका critical and creative teaching based question होगा, एक्सपेरिमेंटल एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन होगा, एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी से सवाल आएंगे। तो यहाँ पर पेडागोजिकल सवाल भी पूछे जाएंगे डायरेक्टली या इनडायरेक्टली। टोटल तीन घंटे का समय है और किसी भी पार्ट के लिए स्पेसिफिक समय का बाउंडेशन नहीं है। इसी तीन घंटे में आपको सभी पार्ट हल करने हैं। आप किसी भी पार्ट में ज़्यादा समय ले सकते हैं, किसी में कम ले सकते हैं, लेकिन छठे पार्ट में आपको क्वालिफाई करना ज़रूरी होगा। तो ये हो गया दोस्तों PGT. चलते हैं TGT की तरफ। तो TGT में क्या है, लगभग चीज़ें बिल्कुल सेम है। इसमें भी छः पार्ट हैं। छठा पार्ट इसमें भी आपको क्वालिफाई करना ज़रूरी होगा। अब यहाँ पर बदलाव ये है कि यहाँ पर पूर्णांक तीस क्वेश्चन का है तीस नंबरों के लिए, क्योंकि यहाँ पर तीन लैंग्वेज आ जाएंगे, एक हिंदी, एक इंग्लिश और एक रीजनल लैंग्वेज जो आप फॉर्म भरते हुए चुनेंगे। तीनों लैंग्वेज से दस दस सवाल पूछे जाएंगे। सब में चालीस परसेंट नंबर लाना अनिवार्य है, यानी कि चार नंबर अंग्रेजी में, चार नंबर हिंदी में और चार नंबर जो आप अपना एक लैंग्वेज चुनेंगे। तो छठा पार्ट यदि आप क्वालिफाई करते हैं तो आपके वन टू फाइव वाले पार्ट चेक होंगे, जिसमें वन टू फोर के जो पार्ट हैं वो TGT के सभी सब्जेक्ट के लिए कॉमन है, जिसमें जनरल अवेयरनेस दस क्वेश्चन दस नंबर, रीजनिंग एबिलिटी दस क्वेश्चन दस नंबर, PGT में बीस क्वेश्चन था, यहाँ पर दस क्वेश्चन है। बाकी चीज़ें सेम है। नॉलेज ऑफ आईसीटी दस क्वेश्चन दस नंबर, टीचिंग एप्टीट्यूड दस क्वेश्चन दस नंबर और यहाँ पर पार्ट फाइव सब्जेक्ट से रिलेटेड होगा अस्सी क्वेश्चन अस्सी नंबर। तो PGT में जहाँ पूर्णांक एक सौ तीस का था, यहाँ पर एक सौ बीस का है, क्योंकि रीजनिंग में यहाँ पर दस सवाल हो गए और PGT में रीजनिंग वाला जो पार्ट था यहाँ पर बीस सवाल थे। तो चीज़ें आप बिल्कुल क्लियरली समझ गए होंगे। यहाँ पर भी पार्ट सिक्स क्वालिफाई करना जरूरी होगा। तीन घंटे का यहाँ पर भी समय मिलेगा। एक क्वेश्चन एक number, negative marking one by four. जो भी एग्जाम अपना पास करेगा उसको गुजरना होगा इंटरव्यू प्रोसेस से, उसके बाद ही फाइनल सिलेक्शन आपका हो सकेगा। यहाँ पर मैं आपको ये भी बता दूँ, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, based on the performance of CBT, computer based test होगा, एक आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम होगा। आपके सीबीटी के परफॉर्मेंस के आधार पर आपको इंटरव्यू या कहें पर्सनल इंटरेक्शन के लिए बुलाया जाएगा, तो इंटरव्यू इसमें होना है। ये चीज़ आप यहाँ पर देख सकते हैं। और जो आपकी फाइनल मेरिट बनेगी वो आपके एग्ज़ाम और इंटरव्यू दोनों को मिलाकर फाइनल मेरिट को बनाया जाएगा। यदि आप जानना चाहते हैं कि इसका फॉर्म कैसे भरना है तो मैंने ऑलरेडी इस पर वीडियो बनाया हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, एक बार देख लीजिए और आपको सारी जानकारी मिल जाएगी। ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा।
तो कैसा लगा दोस्तों ये वीडियो कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की सभी लेटेस्ट और ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thanks for watching.